तो शुरू करें बच्चों?
Yes sir.
हाँ चलो। कल के लेक्चर में हमने देखा था ई की जो ई हम कैसे एक्सप्रेस करते हैं, ई Electric field किसी भी एक चार्ज के K Q by R square, right? Clear है?
Yes sir.
Okay, अगर इसको हम वेक्टर फॉर्म में लिखेंगे तो कैसे करेंगे? K Q by R square R cap.
K Q R square R cap. R cap.
Vector form आती है बेटा? नहीं आती?
आती है सर।
आती है ना? क्लियर है?
Yes sir.
अगर बात करें आर कैप की, so R cap is nothing but vector R upon
R vector का R R vector का magnitude.
magnitude, right? Clear है?
Yes sir.
सो हम और ये इसको हम क्या लिख सकते हैं? मैग्नीट्यूड ऐसे लिखते हैं ना, क्लियर है?
Yes sir.
So it can be written as K Q by R cube R vector.
K Q R vector
Vector form में क्यों लिखा है? डायरेक्शन जो है
direction
ई, देखो वेरिएबल क्या है यहाँ पे, आर है और ई है, राइट?
R
क्लियर है ना? कांस्टेंट है बाकी।
Yes sir.
तो अब अगर हम इसका ग्राफ ड्रॉ करें, सपोज ये देखो हमारे पास में ये एक चार्ज है, सपोज ये कितना है, प्लस क्यू चार्ज है, राइट? ये इक्वेशन जो है ये क्या कह रही है, प्लस क्यू चार्ज है, तो आपका फील्ड अगर मान लो यहाँ पर किसी डिस्टेंस आर पे हम फील्ड देखते हैं, आर डिस्टेंस है सपोज ये, है ना, ठीक है। यहाँ पर पॉइंट पी है, कोई भी, कोई भी पॉइंट पी होना ज़रूरी नहीं है कि पी होगा, है ना, ए बी सी कुछ भी कंसिडर कर सकते हो आप। अब आपका जो नाम रखा घर वालों ने, ऐसा ज़रूरी थोड़ी कि भाई यही नाम रखना था, कुछ और भी तो हो सकता था ना। हाँ, तो ऐसा कुछ नहीं है कि पी पॉइंट कंसिडर करना हमेशा, ऐसा कुछ नहीं है। तो यहाँ पे ई क्या होगा, Electric field, ये डायरेक्शन होगी अवे, ये होगी ना डायरेक्शन, तो हमने चेक किया कल, समझ लिया था कल के लेक्चर में।
Yes sir.
E is K Q by R cube R vector, ठीक है। अगर हम बात करें इधर, अगर हमने डायरेक्शन का जो सेंस लिया है, ये हमारे डायरेक्शन का सेंस है, ये एक्स पॉजिटिव है ना और ये वाई पॉजिटिव। जहाँ पे वेक्टर की बात आ जाती है वहाँ पे आपकी डायरेक्शन डायरेक्शन को बताना पड़ता है आपको कौन सी आप पॉजिटिव डायरेक्शन ले रहे हो, कौन सी नेगेटिव ले रहे हो, और वो डायरेक्शन जो है आप खुद से चूज कर सकते हो। इसमें ऐसा नहीं कि भी ये डायरेक्शन ही फिक्स करनी है कि भी हाँ ये डायरेक्शन। फ्रेम ऑफ रेफरेंस हमने पढ़ा था, फ्रेम ऑफ रेफरेंस का कॉन्सेप्ट। फ्रेम ऑफ रेफरेंस आप चूज कर सकते हो खुद से, ऐसा नहीं कि आपको पहले से मतलब गिवन है क्वेश्चन में तो ठीक है, अदरवाइज आप खुद से चूज कर सकते हो आपकी कन्वीनियंस के अकॉर्डिंग, राइट। ऐसे ही आप जो डायरेक्शन डिफाइन करो कि ये मेरी पॉजिटिव एक्स डायरेक्शन है, ये आपकी पॉजिटिव वाई डायरेक्शन है, ठीक है। अगर हम बात करें कि एक्स के अलोंग, ये एक्स हो गया ना, ये एक्स डायरेक्शन होगी, एक्स के अलोंग हम Electric field जो ई है आपका पॉइंट चार्ज की वजह से, इसका प्लॉट ड्रॉ करें।
Yes.
प्लॉट का मतलब क्या हो गया कि ई कैसे वेरी कर रहा है किसके साथ में, आर के साथ में। तो कैसे करेंगे बेटा,
Sir.
ई को और क्या लिख सकते हैं हम यहाँ पे, ई को क्या है, E is equal to
F by Q.
K Q by R.
R square, magnitude है ये,
Yes.
Yes sir.
ठीक है।
Hmm.
इसका मतलब क्या है, ये कांस्टेंट है, ये कांस्टेंट है, वेरी कौन कर रहा है, आर, मतलब आर, आर वेरी कैसे कर रहा है बेटा, आर यहाँ पर भी हो सकता है, यहाँ पर भी हो सकता है, इधर भी हो सकता है, यहाँ पर भी, और हो सकता है मान लो अभी तो लेकिन एक्स एक्सिस पे ही देख लें, इस एक्सिस का लॉन्ग ही देख रहे हैं, राइट।
Yes sir.
बाकी तो जो फील्ड लाइंस बनती है ना, फील्ड कैसे बनता है कल डिस्कस किया था,
Yes sir.
Yes.
Yes sir.
Positive से अवे।
बाहर की।
Away from the
पॉजिटिव चार्ज की वजह से, राइट। कोई डाउट इसमें?
No sir.
ठीक है, तो अब आगे चलते हैं, हम प्लॉट ड्रॉ करना सीखते हैं, ठीक है।
Yes sir.
हम इस पॉइंट को लेट अस अज्यूम कि ये हमारा पॉइंट जो है ये क्या है, ओरिजिन है। जो चार्ज है ना उसको हम ओरिजिन ले लेते हैं, ठीक है। यहाँ पे हमारे इधर कर लेते हैं, चलो यहाँ पर ये चार्ज है और इसको हमने ओरिजिन ले लिया, ठीक है, क्लियर है, कोई डाउट इसमें?
Yes sir. No sir.
हम कह रहे हैं कि ऊपर की तरफ हम ई ले रहे हैं, ई पॉजिटिव है, राइट,
Yes sir.
और ये एक्स हमारा इधर पॉजिटिव है, ठीक है।
Yes.
तो इधर क्या होगा, आपका एक्स नेगेटिव हो जाएगा, माइनस एक्स हो जाएगा, और ई
Yes sir. Negative.
माइनस ई हो जाएगा, ठीक है।
Yes sir.
Yes sir.
इतना तो मुझे लगता नहीं किसी को कोई प्रॉब्लम होगी इसमें तो,
No sir.
अब देखो, अगर हम बात कर रहे हैं E proportional to one upon R, ये कर्व की, दैट मीन्स कि अगर ये कम है तो ये क्या हो रहा है, ज़्यादा वैल्यू आएगी इसकी, है ना।
ज़्यादा।
अगर हम जीरो करें इसको, आर को जीरो करें तो क्या होगा, ई क्या आ जाएगा, E tends to infinite, right.
Infinite. Yes sir.
और अगर हम इसको इनफाइनाइट कर दे तो E tends to R को अगर इनफाइनाइट कर दे तो if if R tends to infinite तो ई
Zero. E tends to zero. Tends to zero.
जीरो, राइट, क्लियर है ना।
Yes sir.
तो इसका जो प्लॉट हमने देखा था कि कैसे आता है, अगर हम ई, ई है ये और ये आर है, राइट, तो इस तरह का प्लॉट आता है, ये आएगा,
Yes sir.
क्लियर है।
Yes sir.
दोनों पॉजिटिव है, दोनों पॉजिटिव है, ई भी पॉजिटिव है और आर भी पॉजिटिव है।
Yes sir.
क्या मतलब है इसका, हमारा जो ई हमने ऊपर की तरफ पॉजिटिव लिया है और आर के साथ में ई क्या हो रहा है, आर ई की डायरेक्शन कौन सी है, ई की डायरेक्शन ये है, पॉजिटिव है।
Change.
ई को पॉजिटिव कब लेंगे, अगर हमारे जो रेफरेंस लिया है हमने, है ना, उसके एक्स के साथ में अगर एक्स पॉजिटिव है और ई भी उस डायरेक्शन में क्या हो रहा है, सेम डायरेक्शन मतलब फॉलो कर रहा है, हाँ सेम डायरेक्शन फॉलो कर रहा है, तो ई को क्या करेंगे हम, पॉजिटिव ले लेंगे।
फॉलो कर रहा है।
यहाँ पे वाई और एक्स की तरह कंफ्यूज मत होना, यहाँ पे, यहाँ पे सिर्फ हम ई का, ई की वैल्यू एक्स डायरेक्शन में यानी आर के साथ में डिस्टेंस होगी ना, यहाँ से जो भी डिस्टेंस होगी वो क्या कहें, आर कहेंगे इसको। कैसे वेरी कर रही है सिर्फ वो देख रहे हैं बेटा, ठीक है। तो जब यहाँ पे आर पॉजिटिव है सपोज, है ना, इस डायरेक्शन में आर पॉजिटिव है ना, तो ई जीरो जीरो तो होगा तो क्या कहाँ से आएगा कर्व, इनफाइनाइट की तरफ जाएगा ना, हाँ ऐसे आएगा, और ये अच्छा ये इस तरह से कर्व जाएगा, राइट।
Yes sir. Infinite से। Yes sir.
दूसरे और क्या हो सकता है, अगर आर नेगेटिव है, आर अगर आपका नेगेटिव है मतलब आर इस डायरेक्शन में जा रहा है, ये डायरेक्शन को पॉजिटिव लिया हमने, कौन से डायरेक्शन को, इसको पॉजिटिव लिया बेटा, ठीक है ना, तो ये डायरेक्शन कौन सी हो गई, नेगेटिव हो गई ऑटो मोड में, राइट।
Negative.
अपवर्ड ई को हमने ऊपर की तरफ पॉजिटिव लिया है तो नीचे की तरफ कौन से हो गए हम, ई नेगेटिव हो गया, ठीक है।
Negative.
अगर आर की वैल्यू, आर अगर आपका इस डायरेक्शन में है, आर की डायरेक्शन ये है, तो ई कैसा हो जाएगा, ई पॉजिटिव तो इस डायरेक्शन में होता है, यहाँ पे ई की डायरेक्शन क्या होगी इस पॉइंट पे, सपोज ई की डायरेक्शन यही होगी पॉजिटिव चार्ज की वजह से।
Yes sir.
अरे बेटा सब जगह रेडिएट करना ना, आउटवर्ड, आउटवर्ड रेडियली आउटवर्ड होती है ना ई की डायरेक्शन पॉजिटिव चार्ज से, तो इस पॉइंट पे कौन सी होगी डायरेक्शन, यही डायरेक्शन होगी, होगी कि नहीं होगी?
Yes sir. हाँ। Yes sir.
यहाँ पर, यहाँ पर भी यही होगी। जैसे ही हम इससे ये जीरो जीरो अपना वो हो गया, इसको क्या मान रहे हैं, पॉजिटिव चार्ज को कहाँ मान रहे हैं, ओरिजिन पे मान रहे हैं, राइट।
कर्व ड्रॉ करना आता है कि नहीं आता? ग्राफ ड्रॉ किए हैं बेटा,
Yes sir.
Yes sir.
कोई डाउट है?
No sir.
ओके, तो अगर आर आपका इधर चल रहा है ना और आर छोटा है, स्मॉल है, if R tends to zero, R tends to zero, तो ई की वैल्यू क्या हो जाएगी?
Infinite.
इनफाइनाइट। कौन सी साइड में?
Negative.
नेगेटिव साइड में, राइट। तो कहाँ रहेगी? जीरो से नीचे रहेगी ना, इस लाइन से नीचे रहेगी ई। ई नीचे नेगेटिव कहाँ पर है? इससे नीचे की तरफ है ई नेगेटिव, राइट।
Yes sir.
इनफाइनाइट कहाँ पर होगा?
नीचे की तरफ।
आर कितना है?
नेगेटिव।
आर जीरो है, मतलब आर यहाँ पे है, आर यहाँ से चलेगा, ठीक है ना। आर जीरो इनफाइनाइट मतलब इधर से इधर कहीं वैल्यू होगी, यहाँ से आएगी। और जैसे आर बढ़ता जाएगा वैसे ही आर को अगर R, if R tends to infinite तो क्या होगा? ई टेंड्स टू,
Zero.
Zero.
बिल्कुल सिंपल है, वही वही केस है। पर अब क्या हो गया? नेगेटिव हो गई चीज़ें दोनों, ठीक है ना। तो कैसे आएगा ग्राफ? इस तरीके से। समझ आया ग्राफ कि नहीं आया?
सर एक ही समझ नहीं आया कि जैसे कि आर टेंड्स टू जीरो आ रहा मान लेते हैं, तो सर आर स्क्वायर तो पॉजिटिव ही हो गया ना, तो मतलब ई नेगेटिव क्यों हो गया?
हाँ नहीं, ये नेगेटिव नहीं हुआ, इसकी बात कर रहे हो बेटा?
हाँ मतलब डायरेक्शन।
हाँ देखो मैं बता रहा हूँ, ई यहाँ पे नेगेटिव है। ई देखो हमने ये डायरेक्शन क्या माना है? पॉजिटिव माना है, ठीक है। ई की डायरेक्शन यहाँ पे कौन सी है? इस एरिया में जीरो से इधर ये वाली है।
हाँ ई की हाँ नेगेटिव, अच्छा हाँ दूसरी हाँ।
कौन सी डायरेक्शन हो गई? हाँ नेगेटिव हो गई। क्लियर है?
Yes sir.
Yes sir.
इधर पॉजिटिव है ई की डायरेक्शन, इधर नेगेटिव है। क्लियर है कि नहीं है?
Yes sir.
Yes sir.
कर्व, कर्व की जो शेप है वो यही आएगी, ये हम कल भी डिस्कस कर चुके थे, है ना, कोई डाउट नहीं है इसमें किसी तरह को भी, ठीक है।
No sir.
अब नेक्स्ट जो है क्वेश्चन ये है कि आपको ये एक नेगेटिव चार्ज है, ठीक है, इसका ई का वेरिएशन आर के साथ में अलोंग एक्स एक्सिस कौन सा हो गया, ठीक है, समझ आया बेटा? ये माइनस एक्स माइनस ई और प्लस ई, ये आपको प्लॉट ड्रॉ करना है। देखो कितने बच्चों को समझ में आया, अगर वो समझ में आ गया है तो ये भी थोड़ा समझ में आएगा, गलत हो सही हो कोई फर्क नहीं पड़ता, आप एक बार ड्रॉ करके कोशिश करो।
Question फिर बोलो सर।
जैसे हमने ये किया था बेटा, पॉजिटिव चार्ज की वजह से हमने पॉजिटिव चार्ज का ई और आर प्लॉट ड्रॉ किया था अभी, ठीक है, ई का वेरिएशन आर के साथ में कहाँ पर, अलोंग एक्स डायरेक्शन, ये किया था ना हमने अभी। हाँ, तो अभी सेम यहाँ पे मैंने प्लस क्यू की जगह चार्ज यहाँ पे क्या था, प्लस क्यू था, ये चार्ज क्या है? प्लस क्यू, राइट। यहाँ पर जो है चार्ज मैंने प्लस क्यू की जगह माइनस क्यू कर दिया, माइनस क्यू कर दिया चार्ज बेटा, ठीक है। अब वही कर्व इसमें ड्रॉ करना है आपको माइनस क्यू चार्ज के लिए। ओके,
सर ऐसा होगा क्या?
नेगेटिव की वजह से कहाँ होगा? ई और एक्स, ई और आर। अगर हम आर पॉजिटिव लेते हैं, ई की डायरेक्शन कौन सी होगी?
Negative.
ई की डायरेक्शन हमेशा इस, इसमें इधर रहेगी, ई की डायरेक्शन हमेशा इधर रहेगी, है ना।
Yes sir.
नेगेटिव चार्ज की वजह से पता है ना, ये नेगेटिव चार्ज है,
यस सर, अंदर की तरफ आती है।
यही होती है direction
Yes sir.
Yes sir.
Towards charge.
Yes sir.
तो ई इधर क्या होगा, देखो यहाँ पे देखो, अगर हम बात करें ई इस आर पॉजिटिव होगा, आर क्या है? आर पॉजिटिव है, तो ई क्या होगा? आर पॉजिटिव का मतलब इस पोर्शन को भूल जाओ, इधर है आर पॉजिटिव, राइट, इधर आर पॉजिटिव है ना।
Sir. Yes sir. Yes sir.
Yes sir.
ई कैसा होगा?
Negative.
ई नेगेटिव है, ठीक है। अब देखो ई नेगेटिव कहाँ पर है? नीचे की तरफ, इससे नीचे ई नेगेटिव है, ऊपर ई पॉजिटिव है, इससे इधर आर पॉजिटिव है, इधर आर नेगेटिव है। क्लियर है?
Yes sir.
इसका मतलब कहाँ पे आएगा? आर तो पॉजिटिव और ई नेगेटिव, इस क्वाड्रेंट में आएगा कर्व,
Yes sir.
Yes sir.
आएगा कि नहीं आएगा?
Yes sir.
Yes sir.
तो कर्व कैसा होगा? ऐसे,
Yes sir.
ठीक है, कोई डाउट इसमें?
Yes sir.
No sir.
No sir.
अब हम आर पॉजिटिव आर नेगेटिव ले लेते हैं इस डायरेक्शन में। आर हमने नेगेटिव लिया, ई की डायरेक्शन कौन सी है यहाँ पर? ई की डायरेक्शन ये वाली है,
Yes sir, positive.
यही है ना।
Yes sir.
Yes sir.
और आर की डायरेक्शन कौन सी होगी? आर क्या हो गया यहाँ पे, मतलब ये पॉजिटिव हो गई, आर नेगेटिव हो गया, ठीक है ना।
Negative. Negative.
आर नेगेटिव इधर आ रहे हैं, ई पॉजिटिव है, तो कैसे जाएगा कर्व?
ऐसे।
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 ऐसे या ऐसे जाएगा?
Yes sir. No sir, ऐसे ऐसे इधर से ऊपर से आएगा।
ऐसे जाएगा पक्का?
Yes sir.
Yes sir.
हाँ ठीक है, गुड। तो ये समझ में आ गया, नेगेटिव का भी समझ में आ गया, पॉजिटिव का भी समझ में आ गया कर्व, ठीक है, कोई डाउट इसमें?
Yes sir.
अब अब हम क्या काम करते हैं, एक, एक एग्जाम्पल और लेते हैं बेटा, ठीक है, हमारी समझ चेक हो जाएगी अब, राइट।
No sir.
Yes sir.
Yes sir.
कलरफुल थोड़ा अच्छा लगता है,
Yes sir.
ये हो गया, छोटा दिख रहा है यार ना, क्या हो गया, थोड़ा सा कहोगे पार्शियलिटी कर रहे हैं सर प्लस माइनस के साथ में, अभी भी हो रही है। अच्छा थोड़ा बड़ा कर देते हैं इसको। <laughs>
क्या हो रही है सर?
साइज थोड़ा अभी भी छोटा, ये पता नहीं हाथ की बात हो गई।
सर नीचे टूल्स यूज कर लो ना, कॉपी पेस्ट।
<laughs> ठीक है, ये समझ आया, एक पॉजिटिव चार्ज है, एक नेगेटिव चार्ज है, दोनों के बीच में जो डिस्टेंस है वो कितनी है, आर है। ये डिस्टेंस आर है बेटा, ठीक है, पॉइंट चार्ज है दोनों, पॉइंट चार्ज की बात कर रहे हैं अभी हम, अभी तक हम, ठीक है।
सर दोनों पॉइंट चार्ज है।
Yes sir.
Yes sir.
और ये हमारा डायरेक्शन का सेंस है, ये एक्स, ये वाई पॉजिटिव और ऊपर भी ये पॉजिटिव है, ठीक है, क्लियर है।
Sir yes sir.
तो ई का जो वही ई और आर का जो प्लॉट है ना, वो हमें ड्रॉ करना है। तो कैसे ड्रॉ करेंगे बेटा, बिना देखे, कोई किसी को नहीं देखेगा।
किस चीज किसका सर किसका?
वही आप देखो ई
ओरिजिन कौन सा है सर?
ओरिजिन, ओरिजिन तुम्हें देखना है कहाँ पे रहेगा। ओरिजिन उस पॉइंट को मान सकते हो जहाँ पर आपका, अच्छा ठीक है, पहले नेगेटिव को छोड़ दो, पॉजिटिव ही ले लो यार तुम ना, नेगेटिव वाला बाद में देखेंगे, नहीं तुम कंफ्यूज रहोगे। ओके ये लो, पॉजिटिव ही है, ठीक है, दोनों के बीच में है। ओरिजिन आप कौन से पॉइंट को, कौन सा ज़्यादा कन्वीनियंट रहेगा पॉइंट, इन, इन दोनों के बीच में कहीं पे फील्ड जीरो हो सकता है,
जहाँ पे फील्ड जीरो हो।
Yes sir.
Yes sir.
या फील्ड कहाँ पे जीरो होगा, इधर हो सकता है या इधर हो सकता है या इधर हो सकता है,
बीच में।
बीच में।
इस लाइन पे।
Yes sir.
Yes sir.
अगर मैं कहूँ कि ये भी प्लस क्यू चार्ज है और ये भी प्लस क्यू चार्ज है, दोनों का मैग्नीट्यूड क्या है, सेम है, ठीक है।
Yes sir.
तो फील्ड कहाँ पे जीरो हो सकता है,
बीच में।
बीच में।
बीच में।
R by two.
इनके बीच में, तो उसको ओरिजिन ले सकते हो।
Yes sir.
जहाँ पे फील्ड जीरो हो रहा है उसको ओरिजिन ले सकते हो, कहीं से भी कर सकते हो आप, ओरिजिन इसको पकड़ के कर सकते हो, उसको पकड़ सकते हो, कोई दिक्कत नहीं उसमें, ठीक है। डायरेक्शन मतलब ये सेंस होना चाहिए। कैसे करोगे, मतलब कैसे ड्रॉ करोगे बेटा, एक तो ये लाइन ले लो, ठीक है, एक ये लाइन ले लो। वैसे ओरिजिन कौन सा लेते हैं हम, ओरिजिन लेते हैं चार्ज को ना, तो यहाँ पे दो चार्ज हो गए, तो दोनों के हिसाब से ग्राफ, ग्राफ प्लॉट करो, दोनों को अलग अलग, मतलब दोनों अलग अलग देखिए चार्ज क्या है, दोनों, दोनों एक साथ हैं, ठीक है।
अलग अलग।
तो इसका जो ग्राफ क्या होगा वो देखो, इसका ग्राफ क्या होगा वो देखो, और कैसे दोनों ग्राफ सुपर इम्पोज हो रहे हैं ना, फील्ड भी सुपर इम्पोज होगा कि नहीं होगा, दोनों चार्ज, दोनों चार्ज यहाँ पे है तो ई की वैल्यू चेंज होगी कि नहीं होगी,
Yes sir.
फाइनल वैल्यू क्या आ रही है उसके हिसाब से देखो, मैं थोड़ा हल-, हल्का सा हिंट दे दिया मैंने आपको, समझ रहे हो। और ये इधर ये बन गए बेटा।
मतलब सर ई चेंज होगी मतलब
क्या करना है अपने को, सिंपल दो पॉजिटिव चार्ज है। अब इसके लिए जब ड्रॉ कर रहे हैं हम तो इसको भूल जाते हैं एक बार के लिए, ठीक है, क्लियर है। तो ये हमने ड्रॉ किया था बेटा, ये देखो ये करवाएगा, क्लियर है।
Yes sir.
Yes sir.
इस क्वाड्रेंट, इसका पॉजिटिव चार्ज का दूसरा कौन से क्वाड्रेंट में आएगा, इसमें थर्ड में आएगा, इस तरह का आएगा, ये करवाएगा, क्लियर है।
Yes sir.
अब इसको हमने कर लिया, लेकिन अगर हम डिस्टेंस तक दिखाएं इसमें, क्योंकि एक्स एक्सिस की बात चल रही है, तो ये कैसे जाएगा, ये आगे ऐसे जाएगा, है ना, उत्कर्ष ऐसे जाएगा, कर्व आगे,
Yes yes sir.
वेरी गुड। अब चलो दूसरा देखते हैं हम, इस चार्ज के लिए देख लेते हैं। अब इसके लिए कैसे जाएगा बेटा, ऐसे जाएगा,
Yes sir.
राइट,
Yes sir.
होगा कि नहीं होगा, और इस क्वाड्रेंट में आ जाएगा, ठीक है।
Yes sir.
समझ आ रही बात नहीं आ रही है?
Yes sir.
ये लेटेस्ट से कि ई टू है भाई, ई टू है, है ना, और वो ई वन है, ई वन।
E one.
तो यहाँ पर जो नेट बनेगा इसमें देखो, इसमें वो क्या बनेगा, E one plus E two
Yes sir.
बनेगा कि नहीं बनेगा?
Yes sir.
यानी कि जो नेट बनेगा, चलो अब हम इंक चेंज कर लेते हैं इसके लिए, नेट के लिए पिंक ले लिया ना, या थोड़ा सा ऐड यहाँ पे होगा तो यहाँ पे तो इन्फा-, इन्फाइनाइट की तरफ है तो कोई फर्क पड़ेगा नहीं, यहाँ पे थोड़ा थोड़ा ऐड होता जाएगा। कौन सा, ये ई वन की वैल्यू आ, आ रही है बेटा, ई वन ये है ना, इस कर्व पे ऊपर की तरफ ई वन है। ओके, किसी पॉइंट पे देखो, अगर हमें इस पॉइंट पे, ये पॉइंट है, इस पॉइंट पे हमें क्या देखना है, ई की वैल्यू देखनी है, राइट। तो ई वन क्या है, यहाँ से हम ऊपर ड्रॉ करते हैं, ये ई वन की वैल्यू आ गई, ये ई वन है, वैल्यू निकालनी आती है ना,
Yes sir.
Yes sir.
एक्स की वैल्यू है, वाई की वैल्यू देखनी है, यहाँ पे वाई पे क्या है, ई है, और एक्स, एक्स पे आर है, तो आर वे, आर पर ये सपोज क्या है, R equal to R one है।
Yes sir.
यहाँ पर हमने देखा वैल्यू कितनी आई है इसकी, ये वाली आई, ये वैल्यू आ गई, ठीक है। लेकिन इस चार्ज की वजह से भी ई टू का ग्राफ भी ऐसे जा रहा है, ई टू जा रहा है ना,
Yes sir.
तो ई टू भी हम इसमें क्या कर देंगे, ये इतनी वैल्यू, ये कुछ ई टू आ गया यहाँ पर, आ गया।
Yes sir.
तो ये प्लस ये, ये ऐड हो जाएंगे, ऐसे यहाँ पर भी ऐड होती जाएंगे। तो जो नेट मिलेगा हमें वो कैसे मिलेगा, वो कुछ इस तरह का कर्व मिल जाएगा हमें, राइट। आया कि नहीं समझ में?
Yes
Yes sir.
आ गया समझ में?
Yes sir.
सेम वे में अगर हम इस क्वाड्रेंट की बात करें इस पर, तो यहाँ पे देखो माइनस में ऐड हो रही हैं चीज़ें, ये कैसे आ रहा है, ऐसे आ रहा है ना, ठीक है। यहाँ पर अगर हम इस डिस्टेंस पे देख लें तो ई वन तो ये हो गया बेटा, ये ई वन हो गया यहाँ पर, कौन सा ये, और ये ई टू हो गया यहाँ पे, माइनस में ये दोनों, दोनों के वाले माइनस में है ना, तो
Yes sir.
Yes sir.
क्या होगी, सम हो जाएगी, ठीक है।
Yes sir.
यहाँ पे अगर हम इस पॉइंट पे बात करें, इस पॉइंट की बात करें तो ये तो बेटा ये वाली वैल्यू होगी माइनस की ई टू, और यहाँ पे ये ई वन की वैल्यू है ये वाली, ऐसे आ रहा है ना ग्राफ, ये देखो ये रहा, तो ये वन, तो ये भी थोड़ा सा नीचे आ जाएगा ग्राफ।
Yes sir.
समझ में आ रही है बात, नहीं आ रही है?
आ रही है सर।
आ रही है सर।
इस तरह से ग्राफ आ जाएगा, राइट,
Yes sir.
क्लियर है?
Yes sir.
अब बात आ गई यहाँ पर, है ना, तो यहाँ पर देखो क्या हो रहा है, अगर हम इस पॉइंट पे देखें, किसी एक पॉइंट पे, तो ई वन जो है आपका वो तो माइनस में है, ये, ये वैल्यू है ना ई वन की, तो
Yes sir.
Yes sir.
माइनस की वैल्यू है बेटा, ई इस, इस ग्राफ पे चल रहा है, ध्यान रखो ना, क्वेश्चन समझ में आ रहा है, ये आपका इस ग्राफ पे चल रहा है।
Yes sir.
तो अगर हम इस पॉइंट को देखें यहाँ पर, तो ये, ये वैल्यू ई की होगी बेटा, ई वन की, मतलब
Yes sir.
इस ग्राफ पे अगर मैं ये कहूँ, देखो कुछ ब्लैंक फेसेस नज़र आ रहे हैं मुझे ना, हाँ समझो बेटा, अगर मैं कहूँ कि यहाँ पे इस पॉइंट पर हम एक्स पे, इसी पे चल रहे हैं ना, एक्स एक्सिस पे ही, तो इस पॉइंट पर मेरी ई वन का क्या होगा, ई वन की वैल्यू, मतलब इस चार्ज की वजह से कैसे बताओगे, यहाँ से इस चार्ज, इस जो ग्राफ बन रहा है हमारे उस पर
Yes sir. वैल्यू देख लेंगे कि कितना बना।
परपेंडिकुलर ड्रॉप कर दो, है ना, और फिर उस एक्सिस पे, इस एक्सिस पे है तो यहाँ से इसको एक्स्ट्रापोलेट करो, यहाँ से यहाँ पे चले जाओ बेटा, ठीक है ना।
ड्रॉप
ये वैल्यू मेरी क्या हो गई, ई वन की वैल्यू हो गई, तो ये नीचे है किससे, आपका ओरिजिन से नीचे है ना, एक्स एक्सिस से नीचे है,
Yes sir.
Yes sir.
Negative.
तो माइनस है वैल्यू यहाँ पे।
Yes sir.
तो जो भी है, सपोज ये कितनी आ गई वैल्यू, सपोज ये टू आ गई, माइनस टू हो जाएगी वैल्यू।
Yes sir.
ठीक है बेटा। और यहीं पर हमें इसकी वजह से भी देखनी है, तो ये इसकी वजह से इस पर भी वापस इस पर भी ड्रॉप कर दिया परपेंडिकुलर हमने, ये आ गई। और सपोज ये वैल्यू जो आई इसकी, ये यहाँ पे आ गए, ये प्लस फाइव है, प्लस वन है सॉरी, है ना, थोड़ी है ना ये, तो नेट वैल्यू यहाँ पे क्या आ गई,
Zero point five minus one
माइनस टू प्लस वन, तो कितनी आ गई, माइनस वन आ गई।
सर
ऐसे जोड़ देना। हाँ बेटा,
सर ऐसा नहीं होगा कहीं पे कि ई वन और ई टू का मैग्नीट्यूड सेम होगा, लेकिन डायरेक्शन अलग हो जाएगा तो जीरो हो जाएगा।
हाँ हाँ, उस, उसी पे आ रहे हैं बेटा अभी। ये समझ में आया क्या? ये कुछ ब-, इन बच्चों को थोड़ा सा मुझे, मुझे लगा एक दो, एक दो बच्चों को ये समझ में नहीं आ रहा कि सर कैसे कर रहे हैं इसको ऐड।
Yes sir.
अब कैसे समझ, समझ आएगा ना भाई, पॉजिटिव वैल्यू है तो उनको जोड़ देंगे, एक पॉजिटिव एक नेगेटिव है तो उनको क्या कर देंगे आपस में, वो भी सम करेंगे, तो जो भी आएगी पॉजिटिव बनेगी या नेगेटिव बनेगी, जो भी होगी वो हो जाएगी बेटा। समझ में आया कि नहीं आया?
Yes sir.
Yes sir.
Be honest,
Yes sir, आ गया।
आ गया सर।
किसी को भी डाउट?
No sir.
No sir.
गुड। अब देखो यहाँ पे एक पॉइंट ऐसा होगा जहाँ पे इधर ये पॉजिटिव होगी, ठीक है, ई टू पॉजिटिव होगा और ये नेगेटिव होगा। तो जब मान लो यहाँ पे ये पॉइंट है, सपोज यहाँ पे ये, जिसमें E two minus sorry plus two है ई टू और ये ई वन माइनस टू है, तो कितना हो गया टोटल?
minus
Zero.
ज़ीरो।
जीरो। और अगर ये देखोगे इधर से तो देखो यहाँ पे पॉजिटिव है वैल्यू, ये नेगेटिव है, तो थोड़ी थोड़ी माइनस होती जाएगी,
कम होते थे।
Yes sir.
कम होती जाएगी।
यस सर।
इधर क्या होगा, एक जगह जीरो हो जाएगी।
यस सर।
आ रहा है समझ में कि नहीं आ रहा है बेटा?
आ रहा है सर।
Yes sir आ रहा है।
पक्का ना?
Yes sir.
Yes sir.
Very good. तो ये कर्व थोड़ा डाउन आएगा इधर से, तो
Yes sir.
ऐसे थोड़ा थोड़ा डाउन आएगा बेटा, और ये ऐसे नहीं, जल, जल्दी जीरो कर दिया हमने, कोई बात नहीं।
Zero.
ये लो यहाँ पे जीरो कर दिया अब हमने, ठीक है, यहाँ पे आके वैल्यू जीरो हो गई।
Yes sir.
अब देखो यहाँ पे ये कर्व इधर जा रहा है, ये डोमिनेटिंग, डोमिनेटिंग वैल्यू कौन सी है, ई वन की, इधर येलो वाला, येलो वाला कर्व डोमिनेटिंग है ना।
Negative वाली। Yes sir.
ये छोटा सा देखो ग्रीन कर्व तो इससे ऊपर साथ पैरेलल सा चल रहा है लगभग सा, ठीक है। तो क्या हो रहा है, ये पॉजिटिव ऐड कर रहा है, तो इसका मतलब क्या हो गया कि भाई वैल्यू इसकी ये नेगेटिव वैल्यू है सारी, ये थोड़ी पॉजिटिव ऐड हो रही है इसमें, तो कर्व क्या रहेगा इसके थोड़ा सा ऊपर रहेगा, ज़्यादा ऊपर कर दिया, इस तरह से आ जाएगा बेटा, है ना।
ये थोड़ा ऊपर हो जाएगा।
इसको टच नहीं करेगा, मतलब ये तो लाइन इधर रहेगी, इसको टच नहीं करेगा, इसके साथ में आ जाएगा। तो अब हमारा जो कर्व बना है वो कौन सा बना है, जो पिंक लाइन दिख रही है ना आपको, ये फाइनल कर्व है, ये वाला, ये इधर, इधर ये, और ये ऐसे, ये इस तरह से,
Sir अगले पेज पे अच्छे से बना दो।
आप ड्रॉ तो कर सकते हो, ड्रॉ कर लो बेटा, सारे ड्रॉ करना सब, है ना।
Yes sir.
हमने इनको चाहे तुम, तुम्हारे पास एक ही पेन है तो इनको डॉट डॉट से ड्रॉ कर लो। कौन से को, ई वन को येलो में जो मैंने किया है उसको डॉट से कर लो, ठीक है। ग्रीन में जो किया है उसको पॉइंट से नोट, पॉइंट पॉइंट करके कर लो, ठीक है। और जो फाइनल पिंक में हुआ है, जो फाइनल आया है उसको पेन से ड्रॉ कर लो। समझ गए?
Yes sir.
गुड। हाँ तो सबको समझ में आ गया बेटा?
Yes sir.
क्लियर है सबको? वेरी गुड, चलो।